Hello friends, कैसे हो आप सब और कैसे चल रही है आप लोगों की तैयारी? बिल्कुल मस्त मस्त तरीके वाली चल रही होगी। देखो यहाँ पर हम डिस्कस करेंगे आज वही हमारी जो इवनिंग शिफ्ट है उसमें हम जो रेगुलर यूनिट वाइज क्वेश्चन कराते हैं। आज नंबर है भाई कम्युनिकेशन का। किसका है? कम्युनिकेशन का नंबर आज। किसका है? कम्युनिकेशन का। हो जाओ तैयार कम्युनिकेशन को लेकर। आज हम कम्युनिकेशन को रट देंगे भाई, रट देंगे। जो चैनल पर नया है चैनल को एक बार सब्सक्राइब कर दो, वीडियो को लाइक कर दो, ढेर सारे कमेंट कर दो, जुड़ जाओ मेरे साथ। आज कम्युनिकेशन के इतने इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट क्वेश्चनों पर डिस्कस करेंगे जो ऐसे हैं कि चलो हंड्रेड परसेंट के एग्जाम में आएंगे। आपको ऐसा लगेगा कि भाई ये क्वेश्चन तो आएगा एग्जाम में, ठीक है। जब आपको नहीं लगे तब बताना। इसके अलावा मैं रेगुलर क्विज स्टार्ट कर दिया हूँ, मॉर्निंग इवनिंग क्विज। दिन में पाँच सात क्विज डालूंगा, पाँच पाँच क्वेश्चनों के चैलेंजेस वाले क्वेश्चन रहेंगे। वहाँ पर चैलेंज रहेगा कि कौन ज़्यादा सही करता है, ठीक है। तो लग जाओ। क्वेश्चन नंबर पहला, कम्युनिकेशन का पहला क्वेश्चन है, कक्षागत संप्रेषण के तत्वों का सही क्रम है। ज्ञान, रुचि, मूल्यांकन, जागरूकता, जागरूकता, रुचि, मूल्यांकन, ज्ञान, मूल्यांकन, जागरूकता, ज्ञान, रुचि, रुचि, ज्ञान, मूल्यांकन, जागरूकता। देखो यहाँ पर सही आंसर क्या होगा मैं बता देता हूँ आपको। देखो यहाँ पर सही आंसर है ऑप्शन बी, जागरूकता, रुचि, मूल्यांकन और ज्ञान। देखो यहाँ पर पढ़ लेते हैं हम इसके बारे में। कक्षागत संप्रेषण में शिक्षक महत्वपूर्ण भूमिका में तब होता है जब वह जागरूकता के साथ बच्चों में रुचि उत्पन्न करते हुए उनके द्वारा अर्जित ज्ञान का मूल्यांकन निरंतर करते रहता है, ठीक है। कक्षागत संप्रेषण में अनेक तत्वों का समावेश होता है जिनका सही क्रम है जागरूकता, रुचि, मूल्यांकन और ज्ञान, ठीक है जी। जो भी चैनल पर नया आ रहा है वो चैनल को सब्सक्राइब कर दो, चैनल को इसके ऊपर भी बटन दबा दो भाई, इसके ऊपर आपका ये अधिकार है, ठीक है। और इसके साथ साथ इसके ऊपर भी आपका अधिकार दे रखा हूँ मैं। सॉरी, यहाँ पर तो ये भी गलत बन गया यार, ये भी कर दो, ठीक है। इसके अलावा सब्सक्राइब तो करना ही है आपको, और लाइव की संख्या बढ़ाओ यार। ऐसे पंद्रह पंद्रह बीस बीस लाइव से काम नहीं चलने वाला इस टाइम। इस टाइम लाइव होने चाहिए कम से कम चार से पाँच सौ कैंडिडेट, ठीक है जी। अगला क्वेश्चन है, प्रभावी संप्रेषण की कतिपय बाधाएं हैं। बहुअर्थकता है, सरल भाषा है, पृष्ठोक्ति का उपयोग है, वाक्यों की आसान संरचना है। नीचे दिए गए कुट से सही उत्तर का चयन करो। Option A, option B, option C, option D. बताओ सही आंसर बताओ भाई लोगों, हर किसी को सही आंसर देना है जी। तो देखो मैं खुद बता देता हूँ यहाँ पर सही आंसर। यहाँ पर सही आंसर है ऑप्शन डी, पहला और तीसरा।
बहुअर्थकता और पृष्ठोक्ति का उपयोग। हम देखते हैं इसको क्या होता है। देखो यहाँ पर देखो आप, हाँ डायरेक्टली यहाँ पर आते हैं। प्रभावी संप्रेषण के अंतर्गत निम्नलिखित के कारण बाधाएं उत्पन्न होती हैं। बहु अर्थ वाले शब्दों का प्रयोग करना, क्लिष्ट शब्दों का प्रयोग करना, अत्यधिक शोर का होना, भाषा की समझ का अभाव होना, शब्दों व वाक्यों की असमान संरचना, पृष्ठोक्ति का उपयोग। ये कुछ हैं, इनको सभी को आपको अच्छी तरीके से ध्यान में रखना है, ठीक है। इनको सही ढंग से ध्यान में रखना। बहुत गजब के क्वेश्चन है ये, हंड्रेड परसेंट यहीं से क्वेश्चन उठ के आएंगे, आप सभी को पता है। अभी तक नहीं किया है शेयर तो शेयर कर दो, अभी तक नहीं किया है लाइक तो लाइक कर दो, और अभी तक नहीं किया है सब्सक्राइब तो सब्सक्राइब कर दो। बार बार नहीं कहूँगा भाई। अगला क्वेश्चन, किसी कक्षा में संचार प्रौद्योगिकी के उपयोग में निहित मान्यता होती है। अन्य अन्य मनसक, आग्राहक, आरामदायक परिवेश, विषय वस्तु का बहिर्वेशन, अभिव्यक्तियों और अनुप्रयोगों के नए रूप। भाई ठोक दो आंसर, यहाँ पर आंसर आना चाहिए भाई, आंसर आना चाहिए। मैं वेट कर रहा हूँ आंसर का, इंतजार कर रहा हूँ आंसर का, बेसब्री से आंसर दे दो। तो देखो यहाँ पर सही आंसर होगा ऑप्शन डी, अभिव्यक्तियों और अनुप्रयोगों के नए रूप। ज़्यादा क्वेश्चन नहीं सोल्व करवाएंगे आज, आज क्वेश्चनों की संख्या कम रहेगी, ठीक है, लेकिन सारे के सारे क्वेश्चन बिल्कुल इंपॉर्टेंट है, आप सभी को भी पता है। संप्रेषण प्रक्रिया में संकेत किसके अर्थ प्राप्त करते हैं? संप्रेषण प्रक्रिया में संकेत किससे अर्थ प्राप्त करते हैं? विभिन्न अवयवों की व्यक्तिनिष्ठता से, विसंकेतक विकोडर की वस्तुनिष्ठता से, अंतर संबंधों के नेटवर्क से, चैनल की निष्पक्षता से। बताओ भाई यहाँ पर सही आंसर क्या होगा? हर कोई ठोक दो आंसर भाई लोगों, हर कोई ठोक दो। आपके आंसर का मैं इंतज़ार कर रहा हूँ। देखो मैं लाइव नहीं हूँ लेकिन मैं लाइव हूँ, ठीक है। मैं आपका हर एक कमेंट देख रहा हूँ, ठीक है। मेरा चेहरा नहीं दिख रहा लेकिन मैं आपके साथ हूँ, ध्यान रखना। यहाँ पर होगा भाई अंतर संबंधों के नेटवर्क से। संप्रेषण प्रक्रिया में संकेतों का अर्थ प्राप्ति अंतर संबंधों के नेटवर्क से होता है, अर्थात संप्रेषण प्रक्रिया में जिस भी संकेत या सूचना का आदान प्रदान होता है उसके वास्तविक निहितार्थ को प्रेषक और प्रेषित के निहित अंतर संबंधों के आधार पर ही समझा जा सकता है। ठीक है जी, इसको अच्छे तरीके से ध्यान में रखना है जी।
कक्षा के अंतर्गत गुणार्थक संप्रेषण है, बताओ। प्रत्यक्ष है, क्रांतिक है, अंतर्निहित है और स्पष्ट है। बहुत शानदार वाला क्वेश्चन है। हर किसी को अपनी खुद की कसम यदि इस क्वेश्चन का आप गलत आंसर देते हो तो, ठीक है। तो आपको सभी को बिल्कुल करेक्ट आंसर देना है, हर हाल में सही आंसर देने की कोशिश करनी है। मेरे को सही आंसर चाहिए इस क्वेश्चन का, हर हाल में चाहिए, हर किसी से चाहिए। मेरे को नहीं पता है कैसे दोगे आप, आई का, चलो छोड़ो इंग्लिश को, हिंदी में बता देता हूँ मैं। देखो यहाँ पर क्या होगा, अंतर्निहित होगा। कक्षा के अंतर्गत अंतर्निहित संप्रेषण गुणार्थक संप्रेषण है, ठीक है। एक संप्रेषण प्रक्रिया में जितना निहितार्थक संप्रेषण होगा वह उतना ही गुणार्थक संप्रेषण होगा। एक संप्रेषण प्रक्रिया में जितना निहितार्थक संप्रेषण होगा वह उतना ही गुणार्थक संप्रेषण होगा। हर बात को ध्यान में रखना है क्योंकि अब की बार सिलेक्शन लेना है। रंगों के माध्यम से संप्रेषण का परिणाम हो सकता है सौंदर्यपरक संकेत, सांस्कृतिक संकेत, अर्थ विषयक संकेत, द्विआधारी संकेत। नीचे दिए गए विकल्प से सही उत्तर का चयन करो। देखो यहाँ पर सही आंसर होगा ऑप्शन डी। डी के अकॉर्डिंग पहली और दूसरी बात यहाँ पर बिल्कुल सही है, ठीक है। रंगों के माध्यम से संप्रेषण का परिणाम हो सकता है, या तो सौदृश्यपरक हो सकता है <coughs> या सांस्कृतिक संकेत हो सकता है, या तो सौंदर्यपरक संकेत हो सकता है या सांस्कृतिक संकेत हो सकता है। देखो यहाँ देखते हैं, रंगों के माध्यम से संप्रेषण का परिणाम यह हो सकता है कि वे सौंदर्यपरक संकेत भी हो सकते हैं और वो सांस्कृतिक संकेत भी हो सकते हैं। संप्रेषण प्रक्रिया में प्रयुक्त किए जाने वाले रंगों का बहुत ही महत्वपूर्ण योगदान होता है, क्योंकि ऐसी स्थिति में वह बहुत से अर्थों को स्वतः ही व्यक्त कर देते हैं, ठीक है। ये सारी बातें आपको ध्यान में रखनी है। अगला क्वेश्चन है आपकी नज़र के सामने, कक्षा में निम्नलिखित में से किससे कारण प्रतिपुष्टि में विलंब हो सकता है? प्रौद्योगिकी का उपयोग, विस्तारित संप्रेषण, शब्दार्थ शोर, प्रतिभागी वातावरण। आंसर दो भाई, आंसर। जनता जवाब मांग रही है, आंसर दे दो भाई लोगों। देखो यहाँ पर सही आंसर है शब्दार्थ शोर। क्या होगा? शब्दार्थ शोर यहाँ पर बिल्कुल सही आंसर है, ठीक है। शब्दार्थ शोर ध्यान में रखना है आपको।
कक्षा में शब्दार्थ शोर की विद्यमानता के कारण प्रतिपुष्टि में विलंब हो सकता है। कभी कभी कक्षा शिक्षण के दौरान शिक्षक द्वारा दिए जा रहे व्याख्यान में प्रयुक्त शब्दों के माध्यम से उत्पन्न होने वाली तीव्र ध्वनि को छात्रों द्वारा सही ढंग से न सुन पाने के कारण उनके द्वारा प्रत्युत्तर देने में विलंब हो सकता है। ठीक है, इसको अच्छे तरीके से हम समझना कि कक्षा में शब्दार्थ शोर की विद्यमानता विद्यमानता के कारण प्रतिपुष्टि में विलंब हो सकता है। कभी कभी कक्षा शिक्षण के दौरान शिक्षक द्वारा दिए जा रहे व्याख्यान में प्रयुक्त शब्दों के माध्यम से उत्पन्न होने वाली तीव्र ध्वनि को छात्रों द्वारा सही ढंग से न सुन पाने के कारण उनके द्वारा प्रत्युत्तर देने में विलंब हो सकता है। सादृश्य संप्रेषण में विषय वस्तु को माना जाता है अभिसारी, स्थिर, भौतिक और अलौकिक। आंसर दे दो भाई लोगों, आंसर दे दो, क्या होगा सही आंसर? मैं आपके उत्तर का इंतजार कर रहा हूँ, वो भी बेसब्री के साथ। तब तक आपने ये नहीं किया तो भाई ये कर दो, वीडियो को लाइक कर दो, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कर दो, चैनल को सब्सक्राइब कर लो, क्योंकि मेरे को सब्सक्राइब की, लाइक की, इन सभी की सख्त ज़रूरत है। यहाँ पर देखते हैं हम आपका आंसर। सादृश्य संप्रेषण के दौरान विषय वस्तु को स्थिर माना जाता है। सादृश्य संप्रेषण के दौरान विषय वस्तु को स्थिर माना जाता है। सामान्यतः सादृश्य संप्रेषण के अंतर्गत जो संदेश या विषय वस्तु होती है उसमें कोई परिवर्तन नहीं होता। अशाब्दिक संप्रेषण के अंतर्गत ही सादृश्य संप्रेषण को सम्मिलित किया जाता है। ठीक है, ये था ये क्वेश्चन, इसका आंसर। अगला क्वेश्चन है अठारहवा, विषयतर्थता यथा बोलने की दर, ध्वनि विराम उत्पन्न करने की पद्धति और उच्चारण की विलक्षणता की निम्नलिखित में से किस व्यवहार की संज्ञा दी जाती है? पराव्यक्तिक, अनुप्राणित, पराभाषिक और अनैच्छिक। विषयेतर यथा बोलने की दर, ध्वनि विराम उत्पन्न करने की पद्धति और उच्चारण की विलक्षणता की पद्धति में किस व्यवहार की संज्ञा दी जाती है? पराव्यक्तिक, अनुप्रमाणित, पराभाषिक और अनैच्छिक। बताओ भाई आंसर। तो देखो यहाँ पर मैं बता देता हूँ, यहाँ पर आएगा पराभाषिक। विषयेतर यथा बोलने की दर, ध्वनि विराम उत्पन्न करने की पद्धति और उच्चारण की विलक्षणता को पराभाषिक व्यवहार की संज्ञा दी जाती है। ध्यान में रखना है भाई, ध्यान में रखना है।
संप्रेषक, आग्राहक, संदेश, माध्यम, मस्तिष्क, विद्युत चुंबकीय आवेग, केंद्रीय स्नायु तंत्र, संवेदी अंग। नीचे दिए गए विकल्प से सही उत्तर का चयन करो। Option A, option B, option C, option D. Answer दे दो भाई लोगों, आंसर दे दो। शानदार सा क्वेश्चन है, सिंपल सा क्वेश्चन है, समझदार सा क्वेश्चन है, आंसर दे दो। मैं खुद ही बता देता हूँ यहाँ पर मिलान करके। संप्रेषक संवेदी अंग से संबंधित होता है, आग्राहक मस्तिष्क से संबंधित होता है, संदेश विद्युत चुंबकीय आवेग से संबंधित होता है, माध्यम केंद्रीय स्नायु तंत्र से संबंधित होता है। ठीक है। संप्रेषण के प्रभावी होने से प्रेषक द्वारा प्रेषित संदेश को प्राप्तकर्ता पूर्ण रूप से समझ सकता है। ठीक है। संप्रेषण के प्रभावी होने से प्रेषक द्वारा प्रेषित संदेश को प्राप्तकर्ता पूर्ण रूप से समझ सकता है, किंतु बहुत से ऐसे तत्व होते हैं जो प्रभावी संप्रेषण में बाधक होते हैं। निम्नलिखित तत्व प्रभावी संप्रेषण प्रक्रिया में बाधक हैं। कुछ ऐसे तत्व दिए हुए हैं नीचे जो प्रभावी संप्रेषण प्रक्रिया में बाधक हैं। ध्यान रखना, पिछली शिफ्ट में जो 24 नवंबर को पेपर हुआ था उसमें ये क्वेश्चन आया था कि निम्नलिखित में से कौन से तत्व प्रभावी संप्रेषण प्रक्रिया में बाधक होते हैं। तो ध्यान में रखना, ये पांच हैं जो प्रभावी संप्रेषण प्रक्रिया में बाधक हैं। भौतिक शोर है, शब्दार्थ संबंधित शोर है, मनोवैज्ञानिक शोर है, शाब्दिक शोर है और उपकरणीय शोर है। ठीक है, भौतिक शोर, शब्दार्थ संबंधित शोर, मनोवैज्ञानिक शोर, शाब्दिक शोर और उपकरण शोर, ये पांचों है जो प्रभावी संप्रेषण प्रक्रिया में बाधक होते हैं। कक्षा में प्रभावी संचार का मौलिक सिद्धांत यह है कि व्यक्ति को निजी को श्रोता के अनुकूल बनाना चाहिए। कौन सा विकल्प रिक्त स्थान की जगह लेगा? बलाघात, बाह्य स्वरूप, संदेश, दृढ़ व्यवहार। आंसर दो भाई लोगों, आंसर दो। क्वेश्चन नंबर सोलह का आंसर दो। यहां पर सही आंसर होगा संदेश। देखो, कक्षा में प्रभावी संचार का मौलिक सिद्धांत यह है कि व्यक्ति को निजी संदेश को श्रोता के अनुकूल बनाना चाहिए। व्यक्ति को निजी संदेश को श्रोता के अनुकूल बनाना चाहिए, क्योंकि कक्षा में प्रभावी संचार तभी संभव होता है जब संप्रेषित व्यक्ति का संदेश श्रोता के अनुसार उसके अंदर संदेश सुनने की प्रबल जिज्ञासा से परिपूर्ण होती है। बहुत गजब का क्वेश्चन था, बहुत ही शानदार एक्सप्लेन किया है मैंने।
हर क्वेश्चन बहुत ही शानदार वाला लेके आ रहा हूँ मैं। संचार प्रक्रिया में शारीरिक भाव भंगिमा निम्नलिखित में से किससे संबंधित है? बताओ। संचार प्रक्रिया में जो शारीरिक भाव भंगिमा है वो किससे संबंधित है? आप सभी बताओ भाई, बताओ, मेरे को जवाब चाहिए भाई लोगों। और देखो मेरे हर क्वेश्चन का जवाब आप ही दोगे, आप नहीं दोगे तो बताओ कौन देगा। तो देखो यहाँ पर क्या होगा, यहाँ पर संस्कृति आएगा। मैं किसी को नहीं कह रहा कि आप चैनल को शेयर करो, मैं किसी को नहीं कह रहा कि आप वीडियो को लाइक करो, मैं किसी को नहीं कह रहा कि आप चैनल को सब्सक्राइब करवाओ। आपको शर्म आती है, आप में कुछ दया भाव है, आप में कुछ शर्म बची हुई है, तो प्लीज़ एक बार ज़रूर चैनल को शेयर कर दो, वीडियो को लाइक करवा दो, ढेर सारे कमेंट करो, जो भी समस्या है वो सारी की सारी, क्योंकि मैं इतनी रेस्पॉन्सिबिलिटी के साथ अपना काम कर रहा हूँ, आप उसका एक परसेंट भी नहीं कर रहे हो। संचार प्रक्रिया में शारीरिक भाव भंगिमा संस्कृति से संबंधित होती है। सभी संस्कृतियों में शारीरिक भाषा सम्मिलित होती है। संस्कृति किसी समाज में गहराई तक व्याप्त गुणों का समग्र नाम है, जो उस समाज के सोचने, विचार करने, कार्य करने की शैली में समझा जाता है। संप्रेषण का अर्थ विषयक व्यवधान उस परिस्थिति में होता है जब प्रेषित तक पहुंचने के पूर्व ही पूर्व की सिग्नल प्राप्त न हो सके, स्रोत से प्रेषित संवाद अस्पष्ट हो, प्रेषित का ध्यान अन्यमनस्क हो, प्रेषित संवाद का अर्थ न नहीं समझता हो। बताओ भाई, इसका आंसर दो, जनता जवाब मांग रही है भाई, बताओ। संप्रेषण का अर्थ विषयक व्यवधान उस परिस्थिति में होता है जब, तो देखो यहाँ पर सही आंसर है भाई, प्रेषित तक पहुंचने के पूर्व ही सिग्नल प्राप्त न हो सके, प्रेषित तक पहुंचने के पूर्व की सिग्नल प्राप्त न हो सके। देखो भाई, संप्रेषण का अर्थ विषयक व्यवधान उस परिस्थिति में होता है जब प्रेषित संवाद का अर्थ नहीं समझता। संप्रेषण प्रक्रिया में संप्रेषण तभी पूर्ण माना जाता है जब प्राप्तकर्ता प्रेषक द्वारा प्रेषित संदेश के अर्थ को समझकर अपनी प्रतिपुष्टि देता है। यदि प्राप्तकर्ता प्रेषक के अर्थ को नहीं समझ पाता तो संप्रेषण में व्यवधान उत्पन्न हो जाता है। समझ में आ रहा होगा सब कुछ। निम्नलिखित में से कौन अंतर्वैयक्तिक संप्रेषण का एक चरण है? बताओ कौन सा है जो अंतर्वैयक्तिक संप्रेषण का एक चरण है? सामाजिक चरण, अंतरण अंतरंग चरण, व्यक्तिक चरण, प्रानुभविक संप्रेषण। तो देखो यहाँ पर सही आंसर है प्रानुभविक संप्रेषण। अंतर्व्यक्तिक संप्रेषण का एक चरण क्या है? प्रागनुभविक संप्रेषण। हम देख लेते हैं इसको भाई, हाँ थोड़ा सा पढ़ ले भाई, पढ़ लो, काम आएगी। प्रानु प्रागनुभविक संप्रेषण अंतर्व्यक्तिक संप्रेषण का एक प्रमुख चरण है। सामान्यतः अंतर्व्यक्तिक संप्रेषण का तात्पर्य दो व्यक्तियों के बीच विचारों, भावनाओं, तथ्यों का आदान प्रदान होता है। इस संप्रेषण प्रक्रिया में प्रतिपुष्टि की प्राप्ति तुरंत होती है। ठीक है, अंतर कम्युनिकेशन का मतलब होता है दो व्यक्तियों के बीच बातचीत। एक इम्पर्सनल कम्युनिकेशन होता है, एक इंटरपर्सनल होता है। इम्पर्सनल में खुद से खुद बात करता है, इंटरपर्सनल में दो व्यक्तियों के बीच बातचीत होती है, उसमें फीडबैक तुरंत मिलता रहता है। जो देखो साक्षात्कार होते हैं, जितने भी इंटरव्यू होते हैं, बातें होती हैं, समाचार संकलन होता है, ये अंतर्व्यक्तिक संप्रेषण ही होता है। हम इंटरव्यू देते हैं, वार्तालाप करते हैं, समाचार संकलन करते हैं, ये सारे सारे इंटरपर्सनल कम्युनिकेशन के एग्जाम्पल हैं भाई। निम्नलिखित में से कौन आधुनिक संचार मीडिया की विशेषता है? आधुनिक संचार मीडिया की विशेषता बतानी है भाई कि आधुनिक संचार मीडिया की विशेषता क्या है। पूंजी प्रधान है, सम, श्रम प्रधान है, संधारणीय है और विकासात्मक है। क्वेश्चन का आंसर दो भाई, क्वेश्चन का आंसर दो। हर किसी को सही आंसर देना है यहाँ पर, हर किसी को सही आंसर देना है। मैं तुम्हारे आंसर का इंतजार करूँगा। आधुनिक संचार मीडिया की विशेषता क्या है कि भाई जो आधुनिक संचार वो कैसा है, पूंजी प्रधान है। आपको प्रेजेंट टाइम में आधुनिक संचार मीडिया की विशेषता सबसे बड़ी है क्या है, पूंजी प्रधान। आपके पास रुपए हैं तो आप मोबाइल का यूज कर सकते हो, टैबलेट का यूज कर सकते हो, रुपए हैं तो आप लैपटॉप खरीद सकते हो, रुपए हैं तो आप हाई स्पीड नेटवर्क का यूज कर सकते हो। सारा का सारा क्या है, पूंजी पर डिपेंड करता है। जितना आपका पॉकेट मनी ज़्यादा होगा उतना ही बेस्ट कम्युनिकेशन होगा। निम्नलिखित में से कौन सा अवाचिक संप्रेषण का अवश्यमेव घोषित करता है? निम्नलिखित में से कौन सा अवाचिक संप्रेषण का अवश अवश अवश्यमेव घोषित करता है? प्रश्न पत्र पर लिखे अनुबंध, अधिगमकर्ता का ऑनलाइन कक्षा में शामिल होना, किसी व्यक्ति द्वारा अनुपालन किया जाने वाला ड्रेस कोड, योगा निदेशक द्वारा शिष्यों को योग के आसन की शिक्षा दिया जाना। क्वेश्चन नंबर उन्नीस का सही आंसर चाहिए मेरे को, हर किसी को देना है। ठीक है जी, मैं बता देता हूँ क्वेश्चन नंबर उन्नीस का सही आंसर क्या होगा। तो देखो जी, यहाँ पर अवाचिक संप्रेषण का अवश्यमेव घोषित करता है किसी व्यक्ति द्वारा अनुपालन किया जाने वाला ड्रेस कोड।
ठीक है जी, तो हमारे आज के क्वेश्चन कंप्लीट होते हैं इसी के साथ। वीडियो कैसा लगा ज़रूर कमेंट करके बताना, क्वेश्चन कैसे लगे ज़रूर कमेंट करके बताना, आपके कितने क्वेश्चन सही हुए ज़रूर कमेंट करके बताना। फाइव क्वेश्चनों वाली क्विज नहीं देखी है तो प्लीज़ उसको ज़रूर देखना, क्योंकि वो क्विज बहुत इंपॉर्टेंट है। पाँच मिनट का क्विज है, पाँच क्वेश्चन है, बिल्कुल सटासट सटासट करना उसको, बहुत शानदार है, चैलेंज क्वेश्चन है उसमें। ठीक है जी, तो अभी तक शेयर भी नहीं किया तो शेयर भी कर देना एक बार जाते जाते, जाते जाते सब्सक्राइब भी कर जाना, वीडियो को लाइक भी करके जाना। ठीक है, जो समस्या हो कमेंट करके बता देना। PDF लेना चाहो तो कॉन्टैक्ट नंबर है अठहत्तर इक्यानवे पैंतीस जीरो चार सत्तर। वैसे लास्ट में कोई नहीं देखने वाला, लेकिन आदत ख़राब है इसलिए बता देता हूँ मैं। ठीक है जी, देख लेना।